हेलो फ्रेंड्स, अगर किसी को एकदम सिंपल सब्ज़ी खाना पसंद है और कोई अगर arbi को रसीला खाना चाहता है लेकिन वो बनाते वक्त ये सोचता है कि पानी डाल देंगे कैसी बनेगी, कैसी लगेगी, चिपचिपी हो जाएगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये वीडियो आज उनके लिए बहुत हेल्पफुल है। चलिए बनाते हैं arbi को एकदम सिंपल तरीके से। तो यहाँ मैंने 500 ग्राम arbi ली है जिसको मैंने बॉईल करके अच्छे से कट कर लिया है। दो बड़े टमाटर लिए हैं, एक बड़ा प्याज कट किया है, पाँच से छः कलियाँ लहसुन की और छः से सात हरी मिर्च को लिया है कट करके। बाकी गरम मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च और कुछ बेसिक मसाले जैसे धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक को लिया है। तो चलिए इसे बनाते हैं फटाफट से। तो मैंने यहाँ गैस पे रखी है कढ़ाई जिसको मैंने गरम कर लिया है और इसमें दो बड़ा चम्मच ऑयल ऐड कर रही हूँ। और जब ऑयल गर्म हो जाए तब हम यहाँ लगाएंगे अजवाइन का तड़का और अजवाइन को अच्छे से क्रश करके डालना है ताकि एक अच्छा सा फ्लेवर सब्ज़ी में आ जाए। तो मैंने यहाँ आधा चम्मच हींग ऐड कर दी है और जब इन दोनों की अच्छी सी खुशबू आने लगे तब मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ बारीक कटा हुआ लहसुन। और लहसुन को अच्छे से भूनना है दो मिनट के लिए। जब ये भुन जाए तब मैं यहाँ पे ऐड करूँगी हरी मिर्च। तो फ्रेंड्स, हरी मिर्च का जो फ्लेवर इस सब्ज़ी में आता है ना, अगर आपको तीखा चटपटा पसंद है तो आप थोड़ा सा लाल मिर्च डाल सकते हैं, अदरवाइज़ ग्रीन चिली का सबसे अच्छा टेस्ट इस सब्ज़ी में आने वाला है, तो इसको ज़रूर से डालिएगा। तो यहाँ पे लहसुन और हरी मिर्च फ्राई हो गए हैं और अब मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ एक बड़ा बारीक कटा हुआ प्याज। इसको भी अच्छा सुनहरा होने तक भूनेंगे मीडियम फ्लेम पे। तो इस तरह से बनी हुई सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है यारो, एक बार ट्राई ज़रूर करना सच में। तो इस तरह से मैंने इसको भी भून लिया है। अब मैं मसाले ऐड करूँगी जिसमें मैंने सबसे पहले आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है और थोड़ा सा तीखापन दूंगी सब्ज़ी में, तो आधा चम्मच रेड चिली पाउडर भी डाल रही हूँ और साथ ही डाल दूँगी एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर। और फिर यहाँ पे डाल दूँगी मैं एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और आधा चम्मच गरम मसाला। अब इन सारे मसालों को मीडियम फ्लेम पे दो सेकंड के लिए अच्छे से भूनना है। जब ये मसाले अच्छे से भून जाते हैं, एक खुशबू आने लगती है और सब्ज़ी बहुत बहुत टेस्टी बनके तैयार होती है। तो अब ये भुन गए हैं। अब मैं यहाँ डाल दूँगी दो बड़े बारीक कटे हुए टमाटर। तो फ्रेंड्स, टमाटर ही इस सब्ज़ी का राज है कि अगर हम टमाटर इस सब्ज़ी में ऐड करते हैं ना, तो ये arbi कभी चिपचिपी नहीं लगती है, कभी अजीब सी नहीं लगेगी आपको, सच में आप भी इसको बार-बार बना के खाना चाहेंगे। तो यहाँ मैंने टमाटर को पकाने के लिए नमक ऐड कर लिया है और अच्छे से इनको भूनने के बाद थोड़ा सा बिल्कुल पानी ऐड करूँगी और फिर टमाटर को पाँच मिनट के लिए ढक के पकाऊंगी। तो बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालना है और पाँच मिनट के लिए इसको अच्छे से ढक के पकाना है।
तो ये arbi टमाटर की सब्ज़ी जितनी टेस्टी लगेगी ना आपको बनने के बाद, आप बनाइएगा ज़रूर। तो इस तरह से देखिए टमाटर पक गए हैं और यहाँ पे अब हम इसमें arbi ऐड कर देंगे। और आप बनने के बाद सच में देखेंगे कि ये बिल्कुल भी चिपचिपी सी ऐसी नहीं बनी है। जैसे आप आलू टमाटर की सब्ज़ी खाते हैं ना, आपको फ्लेवर तो इसका आएगा लेकिन टेक्सचर आलू टमाटर वाला दिखेगा सच में। तो इस तरह से मैंने arbi को भी डाल दिया है। अब हम ऐड करेंगे हल्का सा पानी, बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं डालना है, थोड़ा सा पानी डालूँगी और इसकी हल्की सी एक ग्रेवी बना लेंगे। और इस तरह से ये देखिए, अब arbi में भी सारे मसाले एब्जॉर्ब हो जाएं तो इसको भी मैं पाँच मिनट के लिए ढक के पकाऊंगी। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है सब्ज़ी का। तो ये पाँच मिनट बाद arbi मसाले सब अच्छे से पक जाएंगे और ये देखिए बन के तैयार है arbi की rasili sabji कुछ ही मिनटों में। और ये बनने के बाद बहुत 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 टेस्टी खाने में भी लगती है। तो देखिए यहाँ पे सब्ज़ी अब रेडी है। मैं डाल रही हूँ हरा धनिया और चलिए जल्दी से सर्व करते हैं। देखिए इसका टेक्सचर कितना अच्छा है, बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है और बहुत अच्छी बन के तैयार भी हुई है। तो इसको फटाफट से हम सर्व कर लेते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है और मेरे रेसिपीज़ अगर आपको अच्छे लगते हैं तो मेरे वीडियो को लाइक कर दिया करें और अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लिया करें। तो ये देखिए किस तरह से arbi बन के तैयार है और बिल्कुल भी ये चिपचिपी नहीं बनी है, एकदम स्मूथ सब्ज़ी बनी है, जैसे आलू टमाटर की सब्ज़ी बनती है उस तरह। तो देखिए बन के रेडी है arbi की ये सब्ज़ी। और आप मुझे कहाँ कहाँ से देख रहे हैं मुझे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ उन पे लाइक ज़रूर कर दिया करें। तो रेडी है ये arbi टमाटर की सब्ज़ी ग्रेवी वाली। तो मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ।